वो तो हमेशा देश के खिलाब काम करते आए हैं, अगर वो कांस्ट्यूशन के खिलाब काम करते हैं, जब समीदान बना तो जलाने वाले लोग फूल थे, सिर्फ कॉंग्रेस में हैं, देश में और भी कहीं पुर्बानी दिये देश के आजादी के लिए वहाँ पर लोग हैं, इसे टॉंट मार के बात करने से, यह कोई मैं उसको सीरियस नहीं लेता, यह कहिने का मतलब यह है, कि वो उनको हमारे को नीचे दिखाने के लिए वो काम कर कॉंग्रेस पार्टी, मोस्ट पेट्रियोर्टिक पार्टी, थाउजंड एंड लैक्स पीपल वेंट टू जेल, डाइड इन फ्रीडम मोर्मेंट, इनोंनों कहीं भी नहीं, और पेट्रियोर्टिसम की बात करते हैं, एक, जब हम कास्ट सेंसस की बात कर रहे हैं, यह की वेलफेर मेजर्स लाने के लिए क्या सेंसस की बात हो रही है, इसका मतलब यह नहीं कि हम जो पूछने वाले या गरिबों की मदद करने वाले पेट्रियोर्टिक नहीं है, वो ही पेट्रियोर्टिक है, वो तो हमेशा देश के खिलाब काम करते हैं, अगर वो बना तो जलाने माले लोग पूल थे, यही लोग थे, और मनुस्मृति को लाओ, और यह समीदान को हटाओ, उनका नारा था, और तिरंगे जंडे को भी उन्हें अपना जंडा नहीं माना, तो ऐसे लोगों के पास पेट्रियोर्टिजम है, पेट्रियोर्टिक लोग, देश में और भी कहीं कुर्बानी दिये देश के आजादी के लिए, वहां पर लोग हैं, दूसरे पार्टी में लोग, यह तो हमेशा अपनी जान की रक्षा के लिए, यह ब्रिटिशरों को शरण गए थे, ऐसे लोग हमको सिखाना यह उनको शोबा नहीं देता, आपकी करे के विक्सित भारत देखें, आप 2047 तक विक्सित भारत बनाएंगे तब तक आप जीए, इसे टॉंट मार के बात करने से, यह कोई मैं उसको सीरियस नहीं लेगा, यह उन्होंने अपने स्टाइल में, औरे मेरा विक्सित भारत देखो, तुम सव साल जिद, देड़ सव साल सवासोस है, यह कहने का मतलब यह है, कि वो उनको हमारे को नीचे दिखाने के लिए वो काम करें, लेकिन पहले